दोस्तों, ये है मेडिटेरेनियन सी, जो अटलांटिक महासागर से the straight of Gibraltar द्वारा अलग है। मेडिटेरेनियन सी की कुल कोस्ट लाइन लेंथ करीब 28,000 मील तक है, जो काफी दूरी तक फैली हुई है। यहां तक कि रेड सी, ब्लैक सी या फिर येलो सी हो, इसी तरह सबका अपना अपना कोस्ट लाइन यानी कि तटरेखा है। इनके आजू बाजू चट्टानों का एक बहुत बड़ा सा बॉर्डर है, जिसे आप देख सकते हैं, चल सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं। अटलांटिक महासागर में सभी ऐसे नहीं है, क्योंकि ये है सरगैसो समुद्र और ये धरती पर मौजूद सभी सी यानी समुद्रों से बिल्कुल अलग है। ये सभी से इसलिए अलग है क्योंकि इसके पास अपना कोई कोस्ट लाइन बॉर्डर नहीं है। लेकिन ऐसे कैसे, बिना कोस्ट लाइन के समुद्र कैसे बन सकता है? आज के इस वीडियो में हम इसी रहस्यमयी समुद्र के बारे में समझाने की कोशिश करेंगे। तो बिना समय गंवाए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये समुद्र अटलांटिक महासागर में मौजूद है, जो जमीन से नहीं बल्कि बड़े बड़े ओशन करंट से घिरा हुआ है। इन करंट्स में the Gulf Stream, the North Atlantic Drift, the Canary currents और नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट शामिल हैं। ये सब मिलकर एक विशाल घूमता हुआ भंवर बनाता है और जिसे नॉर्थ अटलांटिक जायर कहा जाता है। ये सभी करंट्स मिलकर सरगैसो समुंदर को बाकी ओशन से पूरी तरह से आइसोलेट करके रखे हैं, जिसका मतलब कि इसके पास कोस्ट लाइन नहीं है लेकिन ओशन लाइन है। दोस्तों, इस समुंदर के अंदर काफी रहस्य छिपे हुए हैं जो पृथ्वी के किसी और जगह पर नहीं पाए जाते हैं। तो चलिए इस समुंदर के रहस्यों के बारे में भी समझते हैं। क्रिस्टोफर कोलंबस पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अपने एक्सप्लोरेशन के दौरान इसके बारे में जिक्र किया था। दरअसल एक्सप्लोरेशन के दौरान बड़े पैमाने में समुद्र पर तैरती हुई समुद्री शैवाल, जिसे सी वीड कहा जाता है, उनके बीच वे फंस गए थे। उन्हीं समुद्री शैवाल समुद्र पर एक चटाई के समान बिछे हुए दिखाई दिए, जिसे उन्होंने फॉरेस्ट इन the सी कहा था। और अधिकतर जंगलों की तरह सरगैसो के पास अनकैनी ट्रैंक्विलिटी था, जो हाई सी में बहुत कम पाए जाते हैं। इस समुद्र के आजू बाजू में मौजूद करंट्स एक प्रोटेक्टिव वॉल यानी सुरक्षात्मक दीवार की तरह काम करते हैं। इसके वजह से जितने भी करंट समुद्र के पास से गुजरती हैं, वे सब इससे टकराकर इसके आजू बाजू से चली जाती हैं।
इतना ही नहीं, यहां पर मौजूद करंट्स कम हवा में भी बहुत अधिक शांत नहीं रहते हैं। ये सभी एक्टिविटी एक भयानक मंजर को जन्म देती हैं और वो है कि यहां पर कोई भी शिप आकर फंस जाती हैं और इससे बहुत कम ही बार बाहर निकल पाती हैं। ऐसे ही एक हैरान कर देने वाली कहानी है कि साल 1840 में रोजैली नाम के एक फ्रेंच मर्चेंट शिप इसी समुंदर में गायब हो गई थी और उसका कोई भी नामो निशान नहीं मिला था। हालांकि बाद में शिप को इसी सरगैसो समुंदर में बहते हुए पाया गया था, लेकिन शिप में एक सिंगल आदमी भी नहीं था। कहा जाता है कि शिप पर कई लोग मौजूद थे जो एक रहस्यमयी तरीके से गायब हो गए। शिप के मिलने के बाद किसी को भी क्रू का कोई सुराग नहीं मिला और ना ही ये पता चल पाया कि उस दिन शिप और क्रू मेंबर्स के साथ क्या हुआ था। यहां तक कि अभी तक इसका कोई जवाब नहीं मिल पाया है। वैसे तो आज तक किसी को भी पता नहीं चल पाया कि सरगैसो समुंदर असल में कितना बड़ा है, क्योंकि इसका बॉर्डर लगातार बदलते रहते हैं। लेकिन एक अनुमान के हिसाब से ये 1800 बाई 600 मील में फैला हुआ है। हालांकि अगर आप यहां से यात्रा करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आप इस समुद्र से टकरा गए हैं। करीब 60 मीटर गहराई तक इसका पानी नीला दिखाई देता है। अगर इस समुद्र के सरफेस की बात करें तो इसके सरफेस पर पूरा का पूरा शैवाल ही है, जिसे सरगैसम सीवीड भी कहा जाता है। खोजकर्ता, वैज्ञानिक और नाविक जमाने से इसे समझने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, सरगैसम एक भूरे रंग का माइक्रो शैवाल है जिसमें छोटे छोटे गैस फील्ड सैक्स है, जिन्हें न्यूमैटोसिस्ट्स कहा जाता है। ये एयर फील्ड पॉकेट शैवाल को ओशन के सरफेस पर तैरने में मदद करते हैं और ये टैंगल्ड रैफ्ट्स को बनाते हैं। इसके अलावा ये शैवाल एक कार्बन सिंक की तरह काम करता है। ये एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर और एब्जॉर्ब करता है। दोस्तों, ये ग्लोबल वार्मिंग की समस्या को कम करने में भी मददगार साबित होता है। इसके अलावा यहां दो मुख्य स्पीशीज हैं, सरगैसम नेटन्स और सरगैसम फ्लुइटन्स। ये आपस में मिलकर सब्सटैंशियल सीवीड स्ट्रक्चर बनाते हैं जो सैकड़ों मील तक फैले हुए हैं। कुछ का तो स्पेस से पता लगाया जा सकता है। ये काफी बड़े हैं और सालों से एक नेविगेशनल लैंडमार्क की तरह काम कर रहे हैं। आमतौर पर ये नाविकों को लोकेशन ढूंढने और कंफ्यूजन दूर करने में मदद करते हैं।
लेकिन जैसे जैसे सरगैसम का आकार बढ़ रहा है, इसके बारे में कई धारणाएं भी बनाई जाने लगी है, जैसे कि ये सैकड़ों मील में फैला हुआ है, जो फ्लोरिडा के बीच को पूरी तरह से ढक सकता है। इसके अलावा ये काफी धीमी गति से डिकम्पोज हो रहा है और हाइड्रोजन सल्फाइड डिस्चार्ज कर रहा है, जो एक सड़े हुए अंडे की तरह बदबू मारता है। स्वाभाविक रूप से इसका टूरिज्म के ऊपर काफी बुरा प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि कहा नहीं सकता कि कल को आप बीच हॉलिडे पर जाएं और आपके कबाना बीच के कुछ दूरी पर ही सड़े हुए अंडे की बदबू आपको सूंघनी पड़ जाए। इसलिए बोट्स के जरिए लोग यहां पर जाकर इसे खत्म करने की कोशिश कर रही हैं, इससे पहले कि ये पूरे फ्लोरिडा के बीच पर फैल जाए। दोस्तों, सरगैसम ने हमेशा से मैरिनर्स यानी कि नाविकों को रहस्यमयी बनाया है। एक कहानी के अनुसार नाविकों को इसके भीतर छिपे हुए विलक्षण जीवों का पता चला है। सभी शिप इसके अंदर निराशाजनक रूप से उलझे हुए हैं। पारियों ने कहा था कि सरगैसम आदमियों और बोट्स को खींच सकता है और इसमें कोई संदेह नहीं है कि bermuda triangle mystery में इसका भी योगदान है। सरगैसो समुंदर का कुछ एरिया bermuda triangle से ओवरलैप करता है। ऐसा माना जाता है कि फिनिशियंस, जो एक सी फेयरिंग सभ्यता है, 1550 बीसी के आसपास ईस्टर्न मेडिटेरेनियन सी में अस्तित्व में आई थी। उसी सभ्यता ने कोलंबस से भी पहले इस सरगैसो समुंदर की खोज की थी। फिनिशिया की सभ्यता नेविगेशनल स्किल्स और मैरीटाइम प्रावेस में काफी एडवांस थी। सरगैसो में हुए रिसेंट डिस्कवरी में फिनिशियन आर्टिफैक्ट्स जैसे कि पॉटरी, शार्ड्स और शिपरेक्स ये इशारा करते हैं कि ये प्राचीन मैरिनर्स यहां पर आए हो सकते हैं। भारी मात्रा में मौजूद रिसोर्सेस के कारण फिनिशियंस सरगैसो में दिलचस्पी रखते थे, जिसमें मछलियां और सरगैसम शैवाल, जिनका इस्तेमाल कई जरूरी कारणों के लिए किया जा सकता था, जैसे कि मेडिसिन, डाई, यहां तक कि कीमती मेटल जैसे कि गोल्ड। जरा सोच कर देखिए कि अगर फिनिशियंस सरगैसो समुंदर में गए होंगे तो क्या वे आज से 2500 साल पहले महान एक्सप्लोरर लीफ एरिक्सन से पहले अमेरिका की धरती पर क्या नहीं गए होंगे? क्योंकि अमेरिका यहां से तो काफी नजदीक है। लेकिन साल 1872 के एक थियरी के अनुसार ब्राजील में एक शिलालेख के ऊपर फिनिशियन का राइटिंग था, जिसमें यह लिखा गया था कि एक तूफान में फिनिशियन का शिप अपने बेड़े से अलग हो गया और फिर वो साउथ अमेरिका पहुंच गया।
हमें नहीं पता, लेकिन ये एक चौंका देने वाला थॉट जरूर है। दोस्तों, सरगैसो का तैरता हुआ शैवाल आइलैंड कई हाईली विशिष्ट जीवों के लिए एक महत्वपूर्ण वाटरिंग होल के रूप में काम करता है। मुख्य रूप से इनमें से कुछ सरगैसो समुद्र में ही हैं। इसका मतलब कि वे धरती पर कहीं और नहीं पाए जाते हैं। जरा सोचिए, ये कितना अजीब है कि ऐसे जीव सिर्फ इस समुद्र में पाए जाते हैं। इस पूरे के पूरे ओशन में ये समुद्र सिर्फ बॉर्डर्स और करंट से घिरा है। वास्तव में ये काफी अजीब है। इनफैक्ट सरगैसो समुद्र को the floating सी इसलिए कहा जाता है क्योंकि काफी बड़े पैमाने में इसमें बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है। ओशन के इस उजाड़ क्षेत्र में करीब 100 मछलियों की प्रजातियां पाई जाती हैं। इसके अलावा 145 वर्टिब्रा और यहां तक कि 10 शार्क भी पाए जाते हैं। ये समुंदर को इन सभी जीवों के लिए उनका घर है। जीवन से भरे इस समुंदर को धरती के नेचुरल वंडर्स के रूप में पहचान मिलनी ही चाहिए। हालांकि सतनीय ना होकर भी ये समुद्री बेबी कछुए कैरेबियन समुंदर के तटों पर पैदा होते हैं और ये छोटे आकार के हीरो रहने के ठिकाने को खोजने के लिए निकल पड़ते हैं और फिर इस समुंदर में पहुंचकर सरगैसम को भी सुरक्षित करते हैं। सीवीड यानी कि शैवाल नरिशमेंट और कैमोफ्लेज दोनों ही प्रदान करता है और जो इन कछुओं के बच्चों को यहां पर शिकारियों से छिपने के लिए मदद करता है। एक और मछली यहां पर मौजूद है जिसका नाम अटलांटिक व्हाइट मार्लिन है। ये प्रेग्नेंट मछलियां अपने अंडे को इसी टैंगल्ड सीवीड मैट्स में छिपाती हैं और ये उनके ऑफस्प्रिंग को एक सिक्योर एनवायरनमेंट प्रदान करता है। इस तरह का अनोखा स्ट्रैटेजी इस मछली के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। एक जीव है जो यहां के पानी में काफी अच्छे से सरवाइव कर सकता है, जिसका नाम है हिस्ट्रियो हिस्ट्रियो। इन्हें अच्छी तरह से सरगैसम फिश के नाम से भी जाना जाता है। इसके शरीर की अपीयरेंस कुछ हद तक एक शैवाल की तरह है जो इसे छिपने में मदद करते हैं। ये अपने शिकार को बड़े ही चालाकी से टारगेट करता है और उसका शिकार करता है। यहां तक कि ये मछली अपने शिकार को पूरी तरह से निगल जाती हैं। इसके अलावा इसमें ईल फिश भी दिखाई देती हैं। वैसे इसकी कहानी कुछ अलग है। दरअसल हजारों मील दूर अपने यूरोपियन फ्रेश वाटर होम की यात्रा करके ये मछली सरगैसो समुंदर में आती हैं और यहां पर अपने अंडों को देती हैं। उसके बाद छोटी ईल मछलियां ओशन करंट्स की मदद से वापस से यूरोप अपने घर चली जाती हैं। वहां पहुंचते पहुंचते सभी किसी बड़ी ईल फिश में बदल जाते हैं। ऐसा हो सकता है, हम सिर्फ ऐसा कह सकते हैं क्योंकि असल में हमें यह नहीं पता कि ईल कैसे रिप्रोड्यूस होते हैं। वो सब एक कंफ्यूजिंग और सरगैसो समुंदर की सबसे कम समझ में आने वाली मिस्ट्री है। दोस्तों, सरगैसो समुंदर इंटरनेशनल पानी को ऑक्यूपाई करता है और कोई भी सिंगल नेशन इस पर अपना दावा नहीं कर सकता है। ये समुंदर पृथ्वी का एक महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट लेगेसी है। इसे अगर किसी से खतरा है तो हो सकता है कि वो हम इंसान ही हैं, क्योंकि अभी देखा गया है कि बड़े पैमाने में नॉर्थ अटलांटिक का सारा कचरा इसी समुंदर में जाकर समा रहा है और जो इसके लिए और इसमें मौजूद जीवन के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।